कोरोना महामारी से जूझते हुए पूरी दुनिया को करीब डेढ़ साल हो गया है। इस बदलते कोरोना ने दुनिया भर में करीब 34 लाख से ज्यादा लोगों की जान ले ली है। लेकिन एक सवाल अब भी हर किसी के मन में उठता है कि आखिर ये कोरोना वायरस आया कहां से? ये सवाल हर किसी के मन में जरूर है, जिसका जवाब हर कोई जानना चाहता है। इन सब के बीच एक खुफिया रिपोर्ट सामने आई है जिसने सबका ध्यान एक बार फिर से चीन की ओर ला दिया है। नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में, आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। एक अमेरिकी खुफिया रिपोर्ट में दावा किया गया है कि दुनिया भर में कोरोना वायरस फैलने से एक महीने पहले वुहान का स्टाफ बीमार पड़ा था। रिपोर्ट में बताया गया है कि wuhan lab से तीन शोधकर्ता इस दौरान बीमार पड़ गए थे। अमेरिकी अखबार Wall Street Journal की खबर के मुताबिक वुहान इंस्टीट्यूट of virology के तीन शोधकर्ता नवंबर 2019 में बीमार पड़े थे और उन्होंने अस्पताल की मदद भी मांगी थी। अमेरिका की इस खुफिया रिपोर्ट में wuhan lab के बीमार शोधकर्ताओं की संख्या, उनके बीमार पड़ने के समय और अस्पताल जाने से जुड़ी विस्तृत जानकारियां दी गई हैं। अमेरिका की ओर से जारी इस खुफिया रिपोर्ट के सामने आने के बाद उम्मीद जताई जा रही है कि ये खुफिया जानकारियां उस दावे की जांच दोबारा कराने पर बल देंगी जिसमें wuhan lab से कोरोना वायरस फैलने की आशंका जताई गई है। अमेरिका की ओर से ये खुफिया रिपोर्ट ऐसे समय में सामने आई है जब विश्व स्वास्थ्य संगठन एक बैठक करने वाला है जिसमें कोरोना वायरस की उत्पत्ति के बारे में अगले चरण की जांच पर चर्चा का अनुमान है। अब क्या करेगा WHO? America की ओर से जारी इस खुफिया रिपोर्ट के सामने आने के बाद उम्मीद जताई जा रही है कि ये खुफिया जानकारियां उस दावे की जांच दोबारा कराने पर बल देंगी जिनमें wuhan lab से कोरोना वायरस फैलने की आशंका जताई गई है। यह अलग बात है कि इसके पहले विश्व स्वास्थ्य संगठन की एक टीम कोरोना वायरस से जुड़े तथ्यों का पता लगाने के लिए वुहान गई थी। बाद में WHO ने कहा था कि ये साबित करने के लिए पर्याप्त तथ्य नहीं है कि कोरोना वायरस वुहान की लैब से दुनिया भर में फैला। आपको बता दें कि नवंबर 2019 के बाद ही दिसंबर जनवरी के बीच दुनिया को कोरोना वायरस महामारी के बारे में पता लगा था। इस रिपोर्ट को अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के कार्यकाल के आखिरी दिनों में स्टेट डिपार्टमेंट फैक्ट शीट में जारी किया गया था। दुनिया के कई शीर्ष महामारी विज्ञानियों और वायरोलॉजिस्टों का मानना है कि covid 19 महामारी का कारण नवंबर 2019 में चीन के वुहान शहर से हुआ। वहीं चीन इस आरोप को खारिज करता आया है। उसका कहना है कि इस वायरस का पहला पुष्ट मामला 8 दिसंबर 2019 को आया था, जब एक व्यक्ति के अंदर इस वायरस को पाया गया था। जेनेटिक बदलाव कर देखा जा रहा था इंसानों में कोरोना वायरस का असर।
इससे पहले पता चला था कि चीन में मानव कोशिकाओं पर इस वायरस के असर को लेकर 2015 में प्रयोग चल रहे थे। ये प्रयोग wuhan के वायरोलॉजी इंस्टीट्यूट में चल रहे थे और इसमें वेट लेडी नाम से ख्यात महिला विज्ञानी she Zhengli शामिल थी। She अमेरिका की नॉर्थ कैरोलिना यूनिवर्सिटी के प्रमुख कोरोना वायरस शोधकर्ता राल्फ एस वारिक के साथ भी काम कर रही थी। कोरोना वायरस के संक्रमण को लेकर अभी तक जितनी भी आशंकाएं जताई गई हैं उसमें सबसे पुख्ता wuhan की लैब में उसके बाहर आने की है। ये मानना है विज्ञान के मामले के प्रमुख लेखक निकोलस वाडे का। एटॉमिक साइंटिस्ट के बुलेटिन में वाडे ने लिखा है कि कोरोना wuhan की लैब से कोरोना वायरस के बाहर निकलने की आशंका सबसे ज्यादा है, क्योंकि पूरे चीन में ये वही इकलौती लैब है जहां पर कोरोना वायरस पर शोध चल रहा था। यहां पर चमगादड़ में पाए जाने वाले कोरोना वायरस को जेनेटिक इंजीनियरिंग में बदलकर उसका मानव कोशिकाओं पर प्रभाव देखा जा रहा था। ये प्रयोग दक्षिण चीन स्थित युन्नान की गुफाओं में रहने वाले सैकड़ों प्रजातियों के चमगादड़ लाकर उनके भीतर के वायरस निकालकर किए जा रहे थे। ऐसे में ये खुलासा इस बात की ओर संकेत दे रहा है कि wuhan ही कोरोना वायरस की उत्पत्ति का केंद्र है। फिलहाल के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए News World India.